नमस्कार, वीएमआई न्यूज़ 24/7 में आपका स्वागत है। मैं हूं भारती दास। नजर डालते हैं इस वक्त की खबरों पर। खबर हिंडौन सिटी से है। जिला कलेक्टर के आदेश हुए हवा हवाई। गौशाला प्रबंधन और नगर निगम परिषद आवारा गौवंश पर नहीं लगा पाए अंकुश। शहर के मुख्य मार्गों पर देखने को मिला आवारा सांडों का आतंक। राजकीय चिकित्सालय के प्रमुख चौराहे पर दो आवारा सांडों ने जमकर मचाया उत्पात। सांडों की लड़ाई के चलते करीब एक घंटे से अधिक देरी तक राहगीरों का आवागमन रहा बाधित। आवारा सांडों की लड़ाई से कई वाहनों को हुआ नुकसान तो कई राहगीर भी हुए चोटिल। मौके पर मौजूद राहगीरों ने नगर परिषद और प्रशासन की कार्यप्रणाली को जमकर कोसा। पुलिस का अमानवीय चेहरा आया सामने। अलवर के टपुकड़ा की एक कॉलोनी में एक बिहार के रहने वाले अधेड़ का कुचला हुआ शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को ले जाने के लिए गैर पंजीकृत बाइक का उपयोग किया। पुलिस का अमानवीय कृत्य से सामने आया कि शव ले जाने से पुलिस की सरकारी गाड़ी अब गंदी ना हो जाए, इसलिए दूसरे वाहन का उपयोग किया गया। आईजी ने इस मामले में प्रसंज्ञान लेते हुए जांच की बात कही है। अब देखना ये होगा कि पुलिस प्रशासन के उच्च अधिकारी दोषी पुलिस कर्मियों के खिलाफ क्या कार्रवाई करते हैं। एक व्यक्ति पर हक जताने के लिए तीन महिलाएं पहुंची थाने। व्यक्ति बोला, तीनों करती है प्यार, इसमें मेरा क्या दोष। राजस्थान के अलवर जिले के भिवाड़ी के फूलबाग थाने में एक ऐसा मामला सामने आया जिसे सुनकर पुलिस भी हैरत में पड़ गई। फूलबाग थाने में एक व्यक्ति पर हक जताने के लिए तीन महिलाएं थाने पहुंच गई। तीनों महिलाएं उस व्यक्ति को अपना पति बता रही थी, लेकिन तीनों में से कोई महिला शिकायत देने को तैयार नहीं हुई। ऐसे में पुलिस के सामने भी असमंजस्य की स्थिति बन गई। महिलाओं ने पति पर उन्हें धोखा देने का आरोप लगाया। वहीं तीसरी महिला ने कहा कि पुलिस अगर व्यक्ति को सुपुर्द नहीं कर सकती तो उसे जेल भेज दे। वहीं फूलबाग थाना प्रभारी बालाराम ने बताया कि थाने में एक महिला ने फोन पर झगड़े की सूचना दी, जिस पर महिला और उस व्यक्ति को थाने में बुलाया गया। थोड़ी देर बाद दो अन्य महिलाएं थाने पहुंच गई। फिर तीनों महिलाएं उसके ऊपर हक जताने लगी। व्यक्ति ने पुलिस को बताया कि मैं पेशे से ड्राइवर हूं, मेरी शादी हुई, उससे तलाक हो गया, फिर उसने दूसरी महिला से शादी की, उससे भी तलाक हो गया। बाद में वो अन्य महिला के साथ रहने लगा। अब उसका तीसरी महिला से भी झगड़ा हो गया। राजस्थान में इस तरीके का पहला मामला देखने को मिला।
करौली कल्याण भक्त मंडल गावाड़ा मीणा से कल्याण जी महाराज की पदयात्रा हुई रवाना। गावड़ा मीणा से तृतीय पदयात्रा रवाना हुई। अवसर पर हिंडौन पंचायत समिति प्रधान वंदना बेनीवाल और गांव के पंच छुट्टन लाल मीणा ने यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। पटेल छुट्टन लाल मीणा बैंक ऑफ बड़ौदा में सीनियर मैनेजर के पद पर कार्यरत है, लेकिन गांव की हर छोटी बड़ी गतिविधियों में छुट्टी लेकर हमेशा हिस्सा लेते रहते हैं। सभी ग्रामीणों के सहयोग से झंडी दिखाकर झिग्गीपुरी के लिए यात्रा को रवाना किया गया। सवाई माधोपुर जिले के गंगापुर सिटी में विहिप स्थापना दिवस के मौके पर निकाली जा रही रैली पर कुछ असामाजिक तत्वों पर पथराव कर दिया गया, जिसमें करीब पांच लोग हुए घायल। इसके अलावा करीब छह वाहनों में हुई तोड़फोड़। पुलिस ने बल प्रयोग कर उपद्रवियों को खदेड़ा। तनाव को देखते हुए गंगापुर सिटी में धारा 144 लागू कर इंटरनेट बंद कर दिया गया। साथ ही करौली भरतपुर से अतिरिक्त पुलिस जाब्ता समेत करीब 1000 से अधिक पुलिसकर्मी चप्पे चप्पे पर तैनात किए गए। जानकारी के अनुसार पुलिस ने 25 लोगों को हिरासत में लिया है। एसपी सुधीर कुमार ने बताया कि विहिप के स्थापना दिवस पर उसके कार्यकर्ता रैली निकाल रहे थे। दोपहर करीब डेढ़ बजे शुरू हुई रैली में कार्यकर्ता नारे लगाते हुए चल रहे थे। जामा मस्जिद के पास दूसरे पक्ष ने भी नारेबाजी शुरू कर दी। वहीं दोनों पक्षों की नारेबाजी के बीच दूसरे पक्ष ने पथराव शुरू कर दिया। इससे भगदड़ मच गई। पुलिस ने बल प्रयोग कर उपद्रवियों को खदेड़ा। पुलिस ने घरों में जाकर भी की धरपकड़। उपद्रव के बाद Bharatpur IG Laxman Gaur, collector doctor SP Singh और एसपी सुधीर कुमार समेत पूरा प्रशासनिक अमला गंगापुर पहुंच गया। देर रात तक शांति वार्ताओं का दौरा जारी रहा। हालांकि कुछ इलाकों में रात तक भी पथराव और तनाव की सूचनाएं मिलती रही। इस पर पुलिस ने घरों में जाकर भी कुछ लोगों की धरपकड़ की। उपद्रवियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर विहिप कार्यकर्ता देर रात तक फंवारा चौक पर डटे रहे। आईजी लक्ष्मण गौड़ ने बताया कि फिलहाल हालात काबू में है। अग्रिम आदेश तक गंगापुर सर्किल में इंटरनेट बंद के अलावा धारा 144 लागू रहेगी। एहतियातन भारी पुलिस बल तैनात है। 25 लोगों के हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। फिलहाल खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए VMR न्यूज़ 24/7। नमस्कार।